हेलो दोस्तों, welcome to online study point. दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है कि रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम 17 सितंबर से स्टार्ट हो रहे हैं। उसी से रिलेटेड मैं स्पेशल वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ। काफ़ी स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि जनरल साइंस के लिए जो है तो आप ऐसा वीडियो लेकर आइए जो बहुत इंपॉर्टेंट हो हमारे लिए। तो आप सबके लिए मैं ग्रुप डी एग्जाम के लिए जनरल साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट 37 क्वेश्चन इस वीडियो में बताऊंगा। और दोस्तों, ये जो 37 क्वेश्चन आपको बताने जा रहा हूँ, ये पिछले 15 वर्षों में बहुत बार रिपीट हो हुए हैं। तो ये कई बार रिपीट होने वाले, बार बार रिपीट होने वाले क्वेश्चन हैं। कुछ ऐसे सेलेक्टेड क्वेश्चन होते हैं जो एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं, तो वही मैं इस वीडियो में आपको आज बताने वाला हूँ। तो पूरा वीडियो बिल्कुल इग्नोर ना करते हुए लास्ट तक देखिएगा। आपको जब लास्ट में देखेंगे तो एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रेलवे ग्रुप डी एग्जाम के लिए। तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से ज़रूर देखिएगा आप। और दोस्तों, मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। उसमें Online Study Point सर्च करके आप फॉलो कर सकते हैं। और मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ दोस्तों, तो उस लिंक पे भी क्लिक करके आप डायरेक्ट फॉलो कर सकते हैं। और वहाँ पे बनाए गए करेंट अफेयर्स की वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं, तो फॉलो जरूर कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर दें, घंटी जरूर ऑन कर लें, ताकि आपको रेलवे एग्जाम से रिलेटेड ऐसी डेली वीडियोज़ मिलती रहे। ठीक है, और वीडियो यदि पसंद आए तो उत्साह बढ़ाने के लिए लाइक जरूर करिएगा। और आप दोस्तों लास्ट में कमेंट जरूर करिएगा, मेरे साथ सॉल्व भी कर सकते हैं, मॉक टेस्ट भी है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आपको 37 क्वेश्चन भी तैयार हो जाएगा। ठीक है, तो प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा, आप लोग कमेंट नहीं करते, ये गलत बात है। चलिए पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं दोस्तों। रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी? तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी? ऑप्शन है Joseph Priestley, Aryabhata, Madame Curie, Henri Becquerel. दोस्तों रेडियो एक्टिविटी की खोज की थी हेनरी बेकुरल ने। किसने? हेनरी बेकुरल ने जो दोस्तों रेडियो एक्टिविटी की खोज की थी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दूसरा है दोस्तों, एंटीसेप्टिक सर्जरी का सूत्रपात किसने किया था? तो एंटीसेप्टिक सर्जरी का सूत्रपात किसने किया था? ऑप्शन है Roentgen, Robert Hooke, Joseph Lister, Joseph Priestley. तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जोसेफ लिस्टर। ठीक है, एंटीसेप्टिक सर्जरी का सूत्रपात किसने किया था? जोसेफ लिस्टर ने। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, 1948 में गठित परमाणु ऊर्जा आयोग का अध्यक्ष कौन था? तो जो 1948 में ऊर्जा परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन हुआ था उसके अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी होमी जहांगीर भाभा जी 1948 में गठित परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष थे। ठीक है, इस वीडियो में एक एक क्वेश्चन जो बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार रेलवे एग्जाम में पूछे गए हैं, तो आप वीडियो को स्किप ना करते हुए लास्ट तक देखिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और अच्छे प्रश्न आपको देखने को मिलने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, यदि आप रेलवे ग्रुप डी एग्जाम की तैयारी करें तो आपको बता दूं कि एल बुक पब्लिशर द्वारा एक अच्छी बुक रिवीजन के लिए बनाई गई है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दूँगा, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप जो है तो उस बुक को देख सकते हैं। मात्र तीस रुपये की बुक है, तो आप ज़रूर देख लें, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है ग्रुप डी एग्जाम के लिए, क्योंकि एग्जाम नज़दीक है तो रिवीजन करने के लिए अच्छी बुक है, देख सकते हैं आप। अगला क्वेश्चन है, E equal M C square का प्रतिपादन किसने किया था?
तो ऑप्शन है Albert Einstein, Alexander Fleming, Galileo, Charles Darwin. Right answer हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन है अल्बर्ट आइंस्टीन द्वारा। क्वेश्चन नंबर पांचवा है, सापेक्षता का सिद्धांत किसने दिया था? तो सापेक्षता का सिद्धांत दिया था दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा आइंस्टीन ने। किसने? आइंस्टीन ने जो तो सापेक्षता का सिद्धांत दिया था। दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है कि रेलवे ग्रुप एग्जाम में 25 नंबर की जनरल साइंस क्वेश्चन पूछा है, तो जनरल साइंस का सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो कहाँ स्थित है? यानी Indian space research organisation. ISRO का फुल फॉर्म क्या आता है दोस्तों? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, यानी भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का कहाँ स्थित है? तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया दोस्तों। राइट आंसर है बेंगलुरु कर्नाटक में। कहाँ पे स्थित दोस्तों इसरो का कहाँ हेडक्वार्टर? बेंगलुरु कर्नाटका में। सातवें नंबर का क्वेश्चन दोस्तों, चंद्रशेखर वेंकट रमन को नोबेल पुरस्कार कब मिला था? ऑप्शन है 1933, 1930, 1830, उन्नीस सौ अंठानवे। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी 1930 में। चंद्रशेखर वेंकट रमन को नोबेल पुरस्कार किस वर्ष मिला था? 1930 में मिला था। आठवें नंबर क्वेश्चन है, परमाणु के नाभिक की खोज किसने की? परमाणु के नाभिक की खोज किसने की? इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए रदरफोर्ड ने। किसने की थी परमाणु के नाभिक की खोज? रदरफोर्ड ने। अगला क्वेश्चन है, सूर्य के द्रव्यमान के एक 1.4 गुने चार द्रव्यमान को कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी चंद्रशेखर सीमा। दसवें नंबर का क्वेश्चन है, केस्कोग्राफ नामक यंत्र की खोज किसने की थी? केस्कोग्राफ ये नामक यंत्र जो है इसकी खोज किसने की थी? ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट में मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ये ऑप्शन है जगदीश चंद्र बोस, आर्यभट्ट, वेंकट रमन, हरगोविंद खुराना। इसका राइट आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका ऑप्शन है जगदीश चंद्र बोस ने, ठीक है। केस्कोग्राफ नामक यंत्र की खोज किसने की दोस्तों? जगदीश चंद्र बोस ने, याद रखिएगा आप, ठीक है। दोस्तों आप मेरे साथ जो है तो इस प्रश्नों को पढ़ के और बिल्कुल दिमाग में कंठस्थ करते जाइए, बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। The history of Hindu science किसकी अनुपम कृति है? तो ऑप्शन है बीरबल साहनी, सलीम अली, सतीश धवन, मेघनाथ साहा। दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी मेघनाद साहा की जो तो the history of Hindu science ये किसकी अनुपम कृति है? मेघनाथ साहा की। अगला क्वेश्चन है, चेचक के टीके की खोज किसने की थी? ये बहुत सरल लेकिन कई बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। चेचक के टीके की खोज किसने की थी? आप सबको पता भी होगा, नहीं पता है तो ऑप्शन सी एडवर्ड जेनर ने, ठीक है। चेचक के टीके की खोज किसने की थी दोस्तों? एडवर्ड जेनर ने। अगला क्वेश्चन है, किसने बताया पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती हुई सूर्य की परिक्रमा करती है? ये किसने बताया था कि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती हुई सूर्य की परिक्रमा करती है दोस्तों? तो इसका ऑप्शन है आपके पास A Aryabhata, B Robert Hooke, C Charles Darwin या डी गैलीलियो। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए आर्यभट्ट जी ने बताया था कि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती हुई सूर्य की परिक्रमा भी करती है।
अगला क्वेश्चन है, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? दोस्तों ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार रिपीट में, कई बार एग्जाम में, रेलवे एग्जाम में रिपीट हुआ है। ऑप्शन है दोस्तों James Chadwick, Newton, Rutherford, Einstein. दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन है जेम्स चैडविक ने। किसने की थी न्यूट्रॉन की खोज, किसने की थी? इसकी खोज की थी दोस्तों जेम्स चैडविक ने। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन दोस्तों, परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जॉन डाल्टन ने। किसने परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? जॉन डाल्टन ने। अगला प्रश्न है, द ओरिजिन ऑफ स्पेसीज किसकी रचना है? द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसकी रचना है? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है चार्ल्स डार्विन की। ठीक है, द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसकी रचना है? चार्ल्स डार्विन की। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय विज्ञान दिवस नेशनल साइंस डे कब मनाया जाता है? ऑप्शन है बीस फरवरी, अट्ठाईस फरवरी, इकतीस मार्च, अट्ठाईस फरवरी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अट्ठाईस फरवरी को प्रतिवर्ष राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। आपको बता दोस्तों कि रेलवे एग्जाम और SSC एग्जाम में ये क्वेश्चन भी पिछले वर्षों में बहुत बार पूछे गए हैं। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोजन को तत्व के रूप में खोज किसने की थी? तो दोस्तों हाइड्रोजन को तत्व के रूप में खोज किसने की थी? इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी हेनरी कैवेंडिश ने। हाइड्रोजन को तत्व के रूप में खोज किसने की? हेनरी कैवेंडिश ने। अगला क्वेश्चन है, रक्त परिवहन की खोज किसने की थी? रक्त परिवहन की खोज किसने की थी? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों करेक्ट आंसर ऑप्शन है विलियम हार्वे ने। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, एक्सरे की खोज किसने की थी? एक्सरे की खोज किसने की थी? ऑप्शन है Robert Hooke, W C Roentgen, Aryabhata, Hargobind Khorana. इसका राइट आंसर दोस्तों option B W C Roentgen ने। ठीक है, एक्सरे की खोज जो है तो किसने की थी? डब्ल्यू सी रॉन्टजन ने। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन दोस्तों, गति के जड़त्व नियम को किसने प्रतिपादित किया? गति के जड़त्व नियम को किसने प्रतिपादित किया है? ऑप्शन है आपके पास Newton, Galileo, Copernicus, Henri Becquerel. सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी गैलीलियो ने। ठीक है, गति के जड़त्व नियम को प्रतिपादित किसने किया था? गैलीलियो ने। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है दोस्तों, गति के नियम किसने दिया था? तो इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों गति का नियम दिया था और न्यूटन ने। किसने? न्यूटन ने। अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, भारत का वर्ड्समैन किन्हें कहा जाता है? ये बहुत यूनिक क्वेश्चन भी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट भी है। तो भारत का वर्ड्समैन दोस्तों किसको कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C doctor Salim Ali को जो तो भारत का वर्ड्समैन कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है दोस्तों, अनुवांशिकी कोड की खोज किसने की थी? अनुवांशिकी कोड की खोज किसने की थी? सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी हरगोविंद खुराना ने। ठीक है, अनुवांशिकी कोड की खोज किसने की थी? हरगोविंद खुराना ने। दोस्तों क्वेश्चन नंबर पच्चीस टेलीस्कोप का निर्माण किसने किया था?
टेलीस्कोप का निर्माण किसने किया था? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी गैलीलियो ने। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, लाइसोसोम की खोज किसने की थी? लाइसोसोम की खोज किसने की थी? तो ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं दोस्तों तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ट्वेंटी सिक्स का ए विलियम हार्वे ने। लाइसोसोम की खोज किसने की थी? विलियम हार्वे ने। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन दोस्तों, प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसने दिया? प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसने दिया था? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन है डार्विन ने। प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसने दिया था? डार्विन ने। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, लाइकेन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? लाइकेन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन डी तुलसाने ने, ठीक है, तुलासने ने लाइकेन की खोज की थी। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, सर्वप्रथम जीवाणु का पता किसने लगाया था? सर्वप्रथम जीवाणु का पता किसने लगाया था? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ल्यूवेन हॉक ने। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोगों को पता होगा, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट के साथ साथ बहुत इजी क्वेश्चन भी है। तो आपको बता दें कि पेनिसिलिन की खोज की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, कोशिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो कोशिका शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया दोस्तों रॉबर्ट हुक ने। किसने? रॉबर्ट हुक द्वारा कोशिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया गया था। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है दोस्तों, इंसुलिन की खोज किसने की थी? इंसुलिन की खोज किसने की थी? ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बैटिंग एवं बेस्ट ने जो है तो दोस्तों इंसुलिन की खोज की थी। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी जेम्स चैडविक ने। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है दोस्तों, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी लुइस पास्चर द्वारा रेबीज के टीके की खोज की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राकृतिक वर्ण यानी नेचुरल सिलेक्शन का नियम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन सी चार्ल्स डार्विन द्वारा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है दोस्तों, ऑक्सीजन की खोज किसने की थी? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सीले और प्रीस्टले द्वारा दोस्तों ऑक्सीजन की खोज की गई थी। दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण नियमों के आविष्कारक कौन है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी न्यूटन है। ठीक है, गुरुत्वाकर्षण नियमों का आविष्कारक कौन है? न्यूटन है। तो ये थे दोस्तों thirty seven most important general science के क्वेश्चन रेलवे ग्रुप एग्जाम और सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। आई होप आप लोगों ने वीडियो सॉल्व किया होगा मेरे साथ, तो प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, फेसबुक व्हाट्सएप में, स्टडी ग्रुप में, सभी स्टडी ग्रुप में, ठीक है, जितने सभी की हेल्प हो सके और चैनल को सपोर्ट करिए। यदि वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर करिएगा दोस्तों, हौसला और उत्साहवर्धन बढ़ाने के लिए। और यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा, साथ में बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको डेली नोटिफिकेशन मिलता रहे। ठीक है, तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपको रेलवे एग्जाम के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं, ढेर सारी शुभकामनाएं। जय हिंद, वंदे मातरम। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, अपने माता पिता का नाम रोशन करिए। Thanks a lot. जय हिंद, वंदे मातरम।